Hello everyone, welcome to our YouTube channel ersacademy. So आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर लेके आया हूं और आज के लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं simple interest and compound interest के बारे में। तो सबसे पहले आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे simple interest और जो compound interest का लेक्चर है वो हम अगले वीडियो में आपके लिए लाएंगे। और आज हम जानेंगे कि simple interest होता क्या है और इस पे किस तरह से क्वेश्चन जो करेंगे हम वो किस तरह से हम विद इन सेकेंड सॉल्व कर सकते हैं। सो, आज का ये simple interest वाला लेक्चर इंपॉर्टेंट क्यों होने वाला है, बिकॉज आज मैं आपको सिखाने वाला हूं कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट और बहुत ही short tricks जिनकी वजह से आप किसी भी एग्जाम के लिए अगर प्रिपेयर कर रहे हो तो ये जो आज मैं लेक्चर पढ़ाने वाला हूं इससे आपकी बहुत हेल्प होने वाली है आपकी पूरी लाइफ में, क्योंकि मैं कुछ ऐसी ट्रिक्स लेके आया हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक्स लेके आया हूँ आपके लिए जो आपके simple interest वाले क्वेश्चंस और compound interest के questions within seconds three four five seconds में आपके क्वेश्चन सॉल्व होंगे। तो जितने भी बड़े क्वेश्चंस होंगे आप उनको चुटकियों में सॉल्व करेंगे। तो आपको क्या करना है, अगर आप कुछ भी नहीं जानते हो इस टॉपिक के बारे में, यानी कि simple interest और compound interest के बारे में अगर आप कुछ भी नहीं जानते हो और आज आप पहली बार ये चीज़ समझ रहे हो तो कोई बात नहीं, आज आप पूरा कंसेप्ट इस, uh, simple interest, compound interest and इसके रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं वो किस तरह से सॉल्व करते हैं हम, वो सारी चीज़ें आप इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो वीडियो में एंड तक बने रहना है, पूरा वीडियो देखना है, एक एक चीज़ यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आइए लेक्चर को बिना टाइम वेस्ट शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात, जो हमारा simple interest होता है ये होता क्या है बेसिकली, देखो मान लो मैंने किसी फर्म में या किसी बैंक में हंड्रेड रुपीज़ जो है इन्वेस्ट किया और वहाँ मैंने टेन परसेंट रेट के हिसाब से इसको इन्वेस्ट किया, मतलब यानी कि ये मुझे इंटरेस्ट देंगे after every year they will provide me interest of ten percent. तो हम क्या करेंगे, देखो अगर मुझे जाना होगा कि मुझे दो साल के बाद कितना मिलेगा, तीन साल के बाद कितना मिलेगा, लेकिन on the basis of simple interest, क्योंकि compound interest एक अलग चीज़ है और simple interest एक अलग चीज़ है। अगर मैं बात करूं यहाँ पे simple interest की, तो अगर मैं टेन परसेंट के हिसाब से हंड्रेड का इंटरेस्ट देख लूँ, अगर आपको परसेंटेज नहीं आता तो एक सेकंड ध्यान रखिए, यहाँ पे टेन परसेंट होता है टेन बाय हंड्रेड, किसका, हमें इस हंड्रेड का निकालना है क्योंकि हम हंड्रेड इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हंड्रेड का, क्लियर। सो ये दो कैंसिल आउट होंगे तो ten percent of hundred is ten, clear. अगर आपको परसेंटेज अभी तक नहीं आता था तो ये आप देख लीजिए परसेंटेज को इस तरह से कैलकुलेट किया जाता है, चाहे कुछ भी हो, ट्वेल्व परसेंट हो, थर्टीन परसेंट हो, तो thirteen by hundred into whatever जो आपका प्रिंसिपल होगा। तो प्रिंसिपल जो मैंने इन्वेस्ट किया है ये हमारा प्रिंसिपल होता है, ठीक है, और ये हमारी रेट है।
मान लो मैंने दो साल के लिए या तीन साल के लिए इन्वेस्ट किया है तो वो मेरा टाइम हो जाएगा। और यहाँ मुझे वो जो देखना है मेरे का, मेरा amount after one year, two year, three year, वो मुझे क्या मिलेगा। देखो अगर टेन परसेंट के हिसाब से मैं एक साल का देख लूँ तो वो मेरा टेन परसेंट हंड्रेड का होता है टेन, यानी कि इस हंड्रेड को मुझे करना है ऐड टेन। क्लियर? तो हमारा अमाउंट जो हो जाएगा वो हंड्रेड एंड टेन हो जाएगा। क्लियर? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको सिखा रहा हूँ यहाँ पे। है तो बहुत ईजी, आपने बहुत बारी ये चीज़ें पढ़ी होंगी, बट आज जो चीज़ आप सीखने वाले हो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही खास होने वाली है। तो फिलहाल के लिए आप याद रखिए कि आपका इंटरेस्ट जो है, अभी अमाउंट जो है आपका वो हंड्रेड एंड टेन बन गया। दो साल के लिए निकालो तो फिर से टेन ऐड हो जाएगा, तो दो साल के लिए और एक टेन हो जाएगा ऐड, तो एक वन ट्वेंटी बनेगा। तीन साल के लिए फिर से एक टेन ऐड हो जाएगा तो वन थर्टी बनेगा। तो इस तरह से मुझे करते जाना है मेरा टेन परसेंट के हिसाब से। क्लियर? लेकिन compound interest में डिफरेंट चीज़ होती है। वहाँ पे क्या होता है, आपको टेन परसेंट पे पहले साल के लिए टेन हंड्रेड एंड टेन मिलेगा अमाउंट, लेकिन नेक्स्ट साल के लिए आपको इस वन टेन पे निकालना है वो इंटरेस्ट। क्लियर? तो वो अलग चीज़ है, वो मैं आपको अलग से पढ़ाऊंगा। फिलहाल के लिए ये है हमारा simple interest. क्लियर? अब अगर मेरा केस ऐसा है कि जो रेट हमारा है वो टेन परसेंट नहीं है, वो कुछ ज़्यादा है, ये मेरा प्रिंसिपल भी कुछ अलग ही है। देख लीजिए, मान लो मेरा प्रिंसिपल इस टाइम फाइव हंड्रेड है, यानी कि मैंने फाइव हंड्रेड इंटरेस्ट प्रिंसिपल जो है वो मैंने इन्वेस्ट करा, उसमें मुझे अगर फिफ्टीन परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट देखना होगा तो मेरा अमाउंट आफ्टर ईयर कितना हो जाएगा। अभी मैंने आपको बोला कि आपको क्या करना है, पहले आपको देखना है ये फिफ्टीन परसेंट होता क्या है ऑफ जो अमाउंट आपने इन्वेस्ट किया है। तो फिफ्टीन परसेंट क्लियर किसका, फाइव हंड्रेड का, वो कितना हो जाएगा आपका fifteen into five, that will be seventy five. Clear? तो ये तो ये तो यहाँ से कटेगा ना, फिर बचेगा हमारा सेवेंटी फाइव। तो सेवेंटी फाइव जो है वो हमारा अमाउंट बन, इंटरेस्ट बन जाएगा, simple interest, यानी कि एस आई जो है हमारा वो सेवेंटी फाइव आ गया। तो हमें क्या करना है, इस फाइव हंड्रेड को जो सेवेंटी फाइव है ऐड करना है तो वो हमारा अमाउंट बन जाएगा। तो फाइव सेवेंटी फाइव आपको एक साल में मिलेगा। फिर दूसरे साल के लिए आपको और सेवेंटी फाइव ऐड करना है, उतना मिलेगा। तीसरे साल के लिए और एक सेवेंटी फाइव ऐड करते जाना है, तो ये आपका बन जाएगा simple interest. I hope यहाँ तक आपको जो कंसेप्ट है simple interest का वो आपको समझ आ चुका होगा। अभी हम क्या करते हैं, अभी हम क्वेश्चंस पाते हैं, लेकिन क्वेश्चन से पहले हम क्या करेंगे, एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला यहाँ पे है सिंपल सा, जो आपने बहुत ही बार पढ़ा होगा, लेकिन अगर आपने नहीं पढ़ा है तो कोई बात नहीं, ये देख लो। simple interest जो हमारा है वो यहाँ पे होता है principal into rate into time upon hundred.
आपने बचपन से ये पढ़ा होगा कि हमारा simple interest जो है वो होता है principal into rate into time upon hundred. आपने प्रिंसिपल कितना इन्वेस्ट किया, आपकी रेट क्या रही, कितने टाइम के लिए आपने इन्वेस्ट किया, उसको डिवाइड बाय हंड्रेड कर दो, वो आपका simple interest बन जाएगा। जैसे अभी था टेन परसेंट मेरा simple interest आ गया। और एक और चीज़ आपको याद रखना है, अमाउंट। अमाउंट हमारा होता है प्रिंसिपल आपने कितना इन्वेस्ट किया और प्लस जो इंटरेस्ट है simple interest इस पर कितना चढ़ा, ये हमारा अमाउंट होता है। अमाउंट हो गया जो टोटल क्वांटिटी हमें एक साल के बाद मिल जाती है। क्लियर? सो ये हो गया हमारा simple interest और अमाउंट का फार्मूला। छोटा सा फार्मूला है, लेकिन हम ज़्यादातर ये फार्मूला यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि मैं आपको सिंपल ट्रिक्स short tricks करने वाला हूँ, तो थोड़ा सा लेकिन कंसेप्ट आपको होना चाहिए कि क्या चीज़ है। अभी आते हैं हम क्वेश्चंस पे। अभी देख लो आप मैजिकल फार्मूलाज, मैजिकल ट्रिक्स। तो सबसे पहला क्वेश्चन, सो गाइस पहला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख लो, if P is the principal and it becomes ten times in four years, what would be the rate of interest? तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा अगर एक प्रिंसिपल P है मेरे पास जो टेन टाइम्स बन रहा है चार साल में, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा? सिंपल सा क्वेश्चन है, देख लो। पहले दिखाता हूँ short trick कैसे करना है। देखो सिंपल सा मेथड है, देखो वो गया हमारा nine upon four into hundred, so that will be nine into twenty five. Clear? अब देख लो नाइन इंटू ट्वेंटी फाइव कितना होता है हमारा, that is two two five. So this will be the rate of interest. अब आप कहोगे सर ये कहाँ से आ गया? देखो कितने सेकंड लगे हमें इसमें करने में, हार्डली दो तीन सेकंड्स लगे होंगे, लेकिन इससे भी जल्दी आप कर सकते हो। देखो क्या करना है, अब आप कंसेप्ट देख लो इसके पीछे क्या है, क्यों ये इतना इजी बन रहा है। देखो मान लो आप, मैंने मैंने आपको अभी कहा कि हमारे पास जो अमाउंट होता है वो होता है बराबर आपके पास प्रिंसिपल कितना है और इंटरेस्ट जो आपका है simple interest वो कितना है। तो अमाउंट हमारा कितना बन रहा है, टेन टाइम्स बन रहा है। मान लो मेरे पास प्रिंसिपल एक्स है तो ये बन रहा है अमाउंट मेरा टेन एक्स, फिर मेरा ऐसा यहाँ पे ऐसा ऐसे ही रहेगा। तो एस आई को निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, ये एक्स जो है यहाँ आएगा तो माइनस जाएगा, so ten x minus x is nine x, ये नाइन यहीं से आ गया, देख लो चेक कर लो। सो यानी कि जब भी आप simple interest आपको रेट या टाइम निकालना होगा तो simple interest को अमाउंट से एक कम करना है, इतना ही याद रखना है बस। कहाँ से कम हो रहा है ये भी मैंने दिखाया है, ऐसा नहीं है कि रट्टा याद रखना है, ये यहाँ से कम हो रहा है क्योंकि प्रिंसिपल आपको इसमें से माइनस करना पड़ेगा तभी आपका ऐसा आएगा ना। सो ऐसा ही आपका नाइन टाइम्स आएगा यहाँ पे अगर टेन टाइम्स है। मान लो अगर आपका अमाउंट है फोर्टी टाइम्स तो आपका इंटरेस्ट जो है simple interest वो आपका आएगा थर्टी नाइन। आपको बात समझ आ रही है? तो नाइन यहाँ पे आ गया। आप देख लो अगर मेरे पास नाइन है एस आई इंटू प्रिंसिपल मेरे पास एक्स है, into rate, जो ये नाइन एक्स है, so x into rate, time मेरे पास फोर ईयर्स है, अपॉन हंड्रेड है। सो ये हंड्रेड इस मल्टीप्लाई में जाएगा, सो नाइन इन एक्स, तो एक्स एक्स यहाँ पे पहले ही कटेगा, सो नाइन इंटू हंड्रेड, ये फोर डिवाइड में आएगा क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है, और यहाँ पे बचा आर। सो आपका रेट है nine into hundred upon four, तो वही मैंने यहाँ पे लिखा था। तो क्या करना है आपको, सिंपल सिंपल सा मेथड है क्या, इसको एक कम कर दो, क्लियर। सो नाइन आ गया। जो हमारा ईयर है यानी कि जो टाइम है उसको डिवाइड करना है, इसको मल्टीपल बाय हंड्रेड करना है। अब अगर आपका क्वेश्चन होता है यहाँ पे, ये है ट्वेंटी टाइम्स, ये है हमारा टेन ईयर्स फॉर एग्जाम्पल, तो यहाँ पे क्या करना है, नाइनटीन अपॉन टेन करना है, फिर गिनते जाओ, सो वो हमारा वन नाइन्टी बनता परसेंटेज में। आपको बात समझ आ रही है। नेक्स्ट चीज़ भी यहीं से देख लो, उस पर हम नेक्स्ट क्वेश्चन करने वाला है क्या, अगर आपके पास अब रेट नहीं निकालना, आपके पास टाइम निकालना है लेकिन रेट दिया गया है, तब भी आपको यही सेम चीज़ करना है। क्या, मान लो अगर ये हमारे पास रेट होता, इस टाइम की जगह ये हमारे पास रेट होता, तब भी हम इसी चीज़ से इसको निकालते। आपको चीज़ समझ आ रही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, उसमें हम कुछ और चीज़ें सीखने वाले हैं। कंसेप्ट जो है इतना ही है। अब जो हम क्वेश्चन करेंगे उसमें हम ये सारी चीज़ें नहीं सीखेंगे, डायरेक्ट हम ये ट्रिक्स जो है वो इस्तेमाल करेंगे। इसमें और एक तरीका भी है, देखो अगर आपको इस चीज़ को नोट करना है तो आप कर सकते हैं। आप मेरे पास एक क्वेश्चन था, वो मेरे पास ये तो टेन टाइम्स हो रहा था चार साल में, यही था ना क्वेश्चन। देख लो प्रिंसिपल मेरे पास पी है, मान लो मैं प्रिंसिपल को सौ रखता हूँ। क्यों सौ रखूंगा, क्योंकि इससे ईजी होता है calculation, that is the reason. ये सौ जो है ये टेन टाइम्स बढ़ रहा है, तो कितना बनेगा थाउजेंड, यानी कि टेन को हंड्रेड को मल्टीप्लाई करो टेन से तो थाउजेंड आएगा। और कितने साल में, चार साल में। तो मेरा एस आई जो है वो यहाँ पे क्या आएगा नाइन हंड्रेड। कैसे, अमाउंट में से प्रिंसिपल ख़त्म कर दो, ऐसा आएगा, क्लियर। तो this will be S I nine hundred. अब इसी नाइन हंड्रेड को चार से गुना कर दो, यानी कि चार से डिवाइड कर दो, वो हमारा आएगा टू टू फाइव परसेंटेज में। ये आपका रेट आएगा। ये भी बहुत ही शॉर्ट है, कितना टाइम लगता है, थाउजेंड लिखा, डिफरेंस किया, डिवाइड बाई चार कर दो, दैट्स इट। ये बहुत ही शॉर्ट है। अब जितने तरीके आपको सीखने सीख लो, कंसेप्ट एक ही है। ये हमारे पास एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देख लो, आप सेकंड्स में इस चीज़ को करोगे, क्या करना है देख लो। क्वेश्चन इफ क्वेश्चन क्या है, if P is a principal and it become six times at a rate of five percent, what will be the time. आपको टाइम निकालना है जब प्रिंसिपल सिक्स टाइम्स बन गया at a rate of five percent. तब तक आप कैलकुलेट करो, मैं आपको तरीका दिखाता हूँ क्या है। देखो मान लो मेरे पास प्रिंसिपल हंड्रेड था, ये बन गया सिक्स टाइम्स, तो सिक्स हंड्रेड बनेगा, क्लियर।
और किस रेट पे, 5% रेट पे। तो ऐसा ही क्या निकलेगा मेरा, इनका डिफरेंस कर दो, सो 500। तो क्या करना है, 500 को डिवाइड बाय 5 कर दो, 100 ईयर्स आपका टाइम बनेगा जब आपने क्या किया, जब आपका ये जो प्रिंसिपल है 6 टाइम्स बन गया। क्लियर। दूसरा तरीका जो मैंने पहले दिखाया था ये ज़्यादा ईजी है, इसको याद रखो, ये बहुत ज़्यादा ईजी है, बहुत ही ज़्यादा easy, you will never see this in any video. और एक तरीका जो मैंने पहले सिखाया आपको, वो एक, वो क्या था कि आपको 6 जो है 6 times at a rate of 5%, तो आपको क्या करना है, इसमें से एक कम करना था, सो 5, क्योंकि अमाउंट था ना, तो इसमें से एक कम करना था, इसको डिवाइड बाय कर दो 5% से, मल्टीप्लाई 100 कर दो, सो दैट इज आल्सो 100। अब जो तरीका आपको ईजी लगता है, ये दोनों ईजी है, दोनों ही क्या है, बहुत ईजी है, और एक एक सेकंड में क्वेश्चन हो रहा है। अब देख लो ना, क्वेश्चन एक एक सेकंड में हो रहा है आपका एस आई का। अब जो आपको याद रखना है, जो आपको नोट डाउन करके रखना है, रख लो, दोनों बहुत ही ईजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। या चलो एक क्वेश्चन आप खुद कर लो जिसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी देंगे। मान लो हमारा जो है it becomes 17 times at a rate of 4%, तो बताइए भाई हमारा टाइम उस टाइम क्या होगा, कैलकुलेट करके दीजिए मुझे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताइएगा। ये मैं इसको क्वेश्चन नंबर 1 मार्क करता हूँ होमवर्क के लिए। अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, थोड़ा सा डिफरेंट कंसेप्ट कर रहे हैं। अब कोई भी क्वेश्चन इस टाइप का आएगा ना, 2 सेकंड में कर लोगे आप। क्वेश्चन देख लो ना भाई, क्या है question. A certain sum of money becomes thrice of itself in 20 years at a certain SI rate, calculate the rate. वो रेट हमें निकालनी है जिसपे ये थ्राइस हो रहा है 20 ईयर्स में। देखो बहुत ही फास्ट करना है, एक सेकंड में कर दो। क्या है, सर्टेन सम, मान लो 100 हमने इन्वेस्ट किया, वो थ्राइस हो गया तो 300 बन जाएगा। कितने साल में, 20 साल में। तो ऐसा ही कितना हमारा हो जाएगा, 200। 200 को डिवाइड बाय 20 से कर दो, वो आपका इंटरेस्ट बन जाएगा। क्लियर? कितना टाइम लग रहा है, सेकंड्स? अरे ये तो सेकंड्स में ही, मिली सेकंड में हो रहा है भाई, जल्दी से नोट डाउन कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो भाई। Khalid invested certain sum at a certain SI rate after 11 years. He received 2.3 times of his investment. What was the rate of interest? देखो करने की जरूरत भी नहीं है, आप इसको यूं कर सकते हो। सर्टेन सम वो भी दिया नहीं है, एसआई रेट वो भी नहीं दी है, तो किस तरह से करेंगे। देखो जो मैंने आपको ट्रिक सिखाई वो बहुत ही ज़्यादा खास है। देख लो 100 मान लिया हमने, पहले ही प्रिंसिपल है, और कितना रिसीव कर रहा है 2.43 टाइम्स हो गया सीधे 243। इसको 100 से गुना कर दो, 100 से मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आएगा 243। तो ऐसा ही कितना हो गया हमारा 143। क्लियर? अब कितने साल में, 11 ईयर्स में। आपको क्या निकालना है, rate of interest. Important question है, ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो क्या करेंगे, सिंपली देख लो, 143 को डिवाइड बाय करके 11 से, तो 11 वन ज़ार 11 थ्री ज़ार थर्टी थ्री, तो 13% आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट बन जाएगा। आपको चीज़ समझ आ रही है?
जल्दी से नोट डाउन कर लो भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब आप क्वेश्चंस खुद कर सकते हो टाइम बिना टाइम वेस्ट किए। कोई भी क्वेश्चन देख लो, इस ट्रिक से सॉल्व करो, कोई भी क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा, एनी काइंड ऑफ क्वेश्चन। अब थोड़ा सा और ट्विस्ट लाने की कोशिश करते हैं क्वेश्चंस में, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो कल को एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व करने की। टाइम बहुत कम लगेगा जितना आप प्रैक्टिस करोगे। यहाँ पे आपको दो तीन सेकंड्स अभी लग रहे हैं, आप एक सेकंड में यही चीज़ करोगे, ये मेरी गारंटी है। चलिए स्टूडेंट्स और एक क्वेश्चन देख लीजिए। A certain sum of money becomes 2.3 times of itself in 9 years at a certain SI rate. अब इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखना है कि यहाँ पे SI रेट दिया गया है, यानी कि simple interest का क्वेश्चन है। अगर यहाँ पे CI दिया होता तो क्वेश्चन कुछ और होता, ठीक है। फिलहाल तो CI SI पढ़ा पढ़ा रहा हूँ ना, तो SI के क्वेश्चन ही लाऊंगा। Then calculate the time in which the same sum of money becomes 6.2 times of itself at the same rate of interest. Question समझ लो क्या है। ऑप्शंस आपके पास है, अभी तक मैं ऑप्शन नहीं दे रहा था, अब ऑप्शंस भी आपके पास देख लो। सर्टन सम ऑफ मनी नहीं दिया गया तो हम क्या करते हैं, हम सौ रखते हैं ना भाई सोल्यूशन में। सौ बन रहा है कितना, 2.3 टाइम्स, यानी कि 230 बन रहा है, तो हमारा एस आई जो है वो हमारा 130 आएगा। इसमें से इसको माइनस कर दो, और कितने साल में हो रहा है ये, नाइन ईयर्स में। अब नेक्स्ट पार्ट देख लो, then calculate the time in which, हमें वो टाइम निकालना है कब, जब यही प्रिंसिपल क्या हो रहा है, the same sum will become 6.2 times, यानी कि 620। समझ आ रही है बात आपको, of itself at the same rate of interest. तो रेट ऑफ इंटरेस्ट बिल्कुल सेम है, तो अब टाइम निकालना है जबकि अब ये देख लो ना ऐसा कितना है यहाँ पे, वो 520 आएगा ना। अब पॉइंट समझ लो यहाँ पे क्या है, आप 130 को क्या करोगे मल्टीप्लाई, ये 520 बनेगा, यानी कि इंटरेस्ट कितना चढ़ा हुआ है आपको 4 से मल्टीप्लाई करना पड़ा, समझ आ गया। 130 थर्टी इंटू फोर फाइव ट्वेंटी। अब 9 को किससे मल्टीप्लाई करोगे भाई, 4 से ही करेंगे ना, तो नाइन फोर आर थर्टी सिक्स, तो छत्तीस साल में ये बन रहा है हमारा 620, यानी कि 6.2 टाइम्स आपका डी पार्ट यानी फोर्थ पार्ट इसका आंसर हो जाएगा। अब समझ आ रही है चीज़ें, देखो ये प्रैक्टिकल कर रहे हैं हम। क्वेश्चन देख लो भाई, बहुत ही टिपिकल क्वेश्चन है, ध्यान से देखना। Aamir lends out a sum to Kaleem, Aamir just like me, Kaleem जो आपका दूसरा ये है टीचर है जो आपको अभी हिस्ट्री पढ़ा रहा है, at a six percent per annum S I rate. अब यहाँ भी एस आई रेट है तो simple interest का कंसेप्ट है, such that the rate of interest increases by point five percent. अब रेट जो है वो इंक्रीज हो रही है पॉइंट फाइव परसेंट जब मैं इसको लैंड मनी दे रहा हूँ कलीम को तो सिक्स परसेंट के हिसाब से, लेकिन वो पॉइंट फाइव इंक्रीज हो रहा है after end of every year, हर साल पॉइंट फाइव बढ़ रहा है। कैलकुलेट द लैंड सम, कितना दिया था मैंने, if after four years Kaleem receives this much one zero eight zero as interest. Point को समझ लो, देखो क्या करेंगे हम, यूजुअली क्या करते हैं, प्रिंसिपल को क्या रखते हैं हंड्रेड जैसे हम रखते हैं। अब पॉइंट क्या है यहाँ पे देख लो, पहले मैं चेक करूंगा कि हमारा एसआई जो है simple interest कितना आएगा अगर सिक्स परसेंट पहले था पॉइंट फाइव से इंक्रीज हो रहा है, कितने साल के लिए, चार साल के लिए, तो पहले सिक्स था, फिर पॉइंट फाइव बढ़ेगा तो सिक्स पॉइंट फाइव, फिर ये दूसरे साल के लिए, तीसरे साल के लिए सेवन तक आएगा, और फोर्थ ईयर भी है तो सेवन पॉइंट फाइव भी आएगा इसमें, क्योंकि चार साल के लिए है। अगर आठ साल के लिए होता तो पॉइंट फाइव ऐड करते जाना था आपको। अब इसको टोटल ऐड कर दो, seven point five, twenty one, six twenty seven आएगा। क्लियर? तो ये हमारा, ये जो है एस आई हमारा ट्वेंटी सेवन आ गया, ये हमारा एस आई है। अब लेकिन एस आई क्या कर रहा है, receive, Kaleem receives rupees this much as interest. ये भी क्या है, ये तो इंटरेस्ट ही है ना इस रेट पे, तो ये हमारा है वन ज़ीरो एट ज़ीरो। अब इसको डिवाइड कर दो इससे, तो हमारा जो वन है ये किसके बराबर आएगा, ट्वेंटी सेवन फोर ट्वेंटी, हाँ फोर्टी, फोर्टी के बराबर आएगा क्योंकि अभी ज़ीरो है। सो एक आ गया चालीस के बराबर। अब जो भी आपको निकालना हो, जो भी, चाहे आपको प्रिंसिपल निकालना हो, चाहे चाहे आपको अमाउंट निकालना हो, जो भी आपको निकालना हो, उसको फोर्टी से मल्टीप्लाई करते जाओ, आपका आंसर बन जाएगा क्या। जैसे हमने प्रिंसिपल क्या रखा था इनिशियली हंड्रेड, अब तो ये बनेगा हमारा हंड्रेड इंटू इसको चालीस से कर दो मल्टीप्लाई, तो ये फोर के बनेगा हमारे पास सीधे फोर के। यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन है हमारे पास भाई, ये हो गया आपका आंसर। तो अब देख लो क्वेश्चंस किस तरह से हो रहे हैं। ये थोड़ा सा कंसेप्ट डिफरेंट था, कंसेप्ट तो सेम ही है बट इसमें ट्रिकी पार्ट क्या था, आपकी इंटरेस्ट निकालना था, क्योंकि पॉइंट फाइव से इंक्रीज हो रहा था। ऐसे क्वेश्चन यूजुअली नहीं आते हैं, लेकिन अगर आप किसी बैंक के लिए एग्जाम दे रहे हैं या किसी और जो है पोस्ट के लिए एग्जाम दे रहे हैं, तब आपको ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अदरवाइज ऐसे क्वेश्चन यूजुअली नहीं पूछते हैं कि जिसमें रेट इंक्रीज हो रहा हो या डिक्रीज हो रहा हो। तो उसको भी मैंने आपको दिखाया कि कैसे करना है। मैं आपको हर एक टाइप का क्वेश्चन दिखाऊंगा यहाँ पे, हर एक टाइप का क्वेश्चन। तो देख लो, ये फिर से मैं समझाता हूँ। पहले हमने एस आई निकाला, ठीक है। चलो पहले इसको रब करते हैं, हम इसको नए से सीख लेते हैं, हो सकता है किसी बच्चे को समझ ना आया हो। देख लो, देखो प्रिंसिपल हम यूजुअली हंड्रेड रखते हैं, ठीक है ना, जस्ट एन एग्जाम्पल के, मतलब मान लो मैंने दिया है हंड्रेड, क्योंकि हमारे पास गिवन नहीं होता है ना कितना सम दिया हमने, सो मैं इसको रखता हूँ हंड्रेड। सो अब क्वेश्चन बोल रहा था कि सिक्स परसेंट अगर पहले था और ये पॉइंट फाइव से इंक्रीज हो रहा है चार साल के लिए, यानी कि six point five, seven, seven point five, ये मेरा इंटरेस्ट बढ़ रहा है, ठीक है, इंटरेस्ट हो रहा है ना इंक्रीज चार साल के लिए, और वो कितना है, ये जो टोटल हमने अभी किया कैलकुलेट ट्वेंटी सेवन आ रहा था, और ट्वेंटी सेवन जो है वो वन ज़ीरो एट ज़ीरो के बराबर है, क्योंकि इतना ही रिसीव कर रहा था एज इंटरेस्ट। तो इसको जब हमने कैलकुलेट करके लाया, ये फोर्टी आ गया हमारा, तो ये एक फोर्टी के बराबर है। अब ये हंड्रेड है तो इसको फोर्टी से कर दो, हमारा फोर्टी थाउजेंड, फोर्टी हंड्रेड यानी कि फोर के आएगा सीधे, तो ये आपका आंसर आएगा। क्लियर? अब आपको समझ आया होगा ऐसे क्वेश्चंस को किस तरह से करना है। और एक ट्विस्ट लाते हैं क्वेश्चंस के अंदर। ये वाला क्वेश्चन देख लो, यहाँ पे क्वेश्चन तो बहुत बड़ा लग रहा है, ऑप्शंस भी हमें दिए गए हैं, तो क्या करेंगे, जगह इतनी बची है बोर्ड पे तो इतने ही में करेंगे हम। देख लो, Riya invested a certain sum in a scheme in which rate is five percent. तो रिया कर रही है इन्वेस्ट भाई पाँच परसेंट के हिसाब से पहले दो साल के लिए। अब ट्विस्ट क्या है देख लो, पहले दो साल के लिए five percent, seven percent for next three years, अगले तीन साल के लिए सेवन परसेंट, और बियॉन्ड द फाइव ईयर्स उसके बाद क्या है एट परसेंट। कितने साल के लिए वो नहीं पता है अभी हमें, इतने पाँच साल तो हो गए, लेकिन उसके बियॉन्ड कितने साल बचते हैं इफ आफ्टर टेन ईयर्स। यहाँ से हमें पता चला कि ये दस साल के लिए टोटल दिया गया है और रिया रिसीव कर रही है this much of money as an amount. What was invested sum, यानी कि हमें प्रिंसिपल निकालना है, तो हम लेट करेंगे कि प्रिंसिपल हमारे पास क्या था हंड्रेड, ठीक है। अब देख लो, अब यहाँ पे अमाउंट कितना हो रहा है ना, क्योंकि ये रिसीव कर रही है ना this much as an amount. पहले अमाउंट चेक करेंगे हो रहा है क्या इंटरेस्ट के हिसाब से। देख लो फाइव परसेंट लेकिन पहले दो साल के लिए, प्लस इसमें कर दो सेवन परसेंट लेकिन नेक्स्ट थ्री इयर्स के लिए, प्लस अब कितने हो गए तीन और दो हो गए पाँच साल। अब और टेन ईयर्स है ना टोटल में, तो बचे हमारे पास पाँच साल के लिए कितना है eight percent. It is eight percent beyond five years, so eight percent. तो इतना ही आपको कैलकुलेट करना है। This is ten plus twenty one plus five is forty, forty sixty one हो गया, सेवेंटी वन हो गया टोटल हमारा अमाउंट। और ये अमाउंट जो है सेवेंटी वन, ये अभी किसके बराबर है एट डबल फाइव डबल ज़ीरो, ठीक है ना। अब इसको कैलकुलेट कर लो, सेवेंटी वन से करना है इसको, तो हमारा आएगा सेवेंटी वन फाइव, यस, तो ये फाइव से आएगा और यहाँ पे दो जीरोस भी हैं इक्वल टू वन, यानी कि इसका एक पार्ट जो है वो फाइव हंड्रेड के बराबर है। अब ट्विस्ट को देख लो, अब कोई भी चीज़ आप इसी चीज़ से निकाल सकते हो। देख लो प्रिंसिपल कितना है हमारा हंड्रेड, इसको फाइव हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, सो ये हमारा बनेगा फिफ्टी के सीधे फिफ्टी थाउजेंड। फिफ्टी थाउजेंड ऑप्शन है कोई? Yes, first option is fifty thousand, पहला ही ऑप्शन है, सो हमारा फिफ्टी के आएगा। क्लियर हो गया? एक बार फिर से देख लो, ये हमारे पास पहले दो साल के लिए फाइव परसेंट था, तीन साल के लिए सेवेंटी परसेंट और उसके बियॉन्ड जो है वो एट परसेंट था पाँच साल के लिए। पाँच साल कहाँ से निकाला हमें, क्योंकि हमें टेन ईयर्स का दिया गया है, तभी तो पाँच तो ऑलरेडी है और पाँच के लिए बाकी एट परसेंट। तो इसको हमने ऐड किया तो ये सेवेंटी वन आ गया, और जो अमाउंट रिसीव कर रही है टोटल में वो इतना है, तो इससे इसको डिवाइड कर तो फाइव हंड्रेड आएगा। उस फाइव हंड्रेड को जो इनिशियली हमने प्रिंसिपल रखा था, इन्वेस्टेड सम रखा था, वो हमारा हंड्रेड था, उसको मल्टीप्लाई फाइव हंड्रेड से कर दो, इसी फाइव हंड्रेड से आपका फिफ्टी के आएगा। That is the option. Clear? तो ये सारी चीज़ें मिला के मुझे आ रहा है समझ यहाँ तक कि आपको simple interest जो है वो क्लियर हो चुका होगा। अब क्या करेंगे हम, मैं आपको होमवर्क के तौर पे क्वेश्चंस देता हूँ कमेंट सेक्शन में भी, और जो मैंने क्वेश्चंस ऑलरेडी दिया आपको वो भी आप करेंगे नीचे। एंड अभी तक आपने लाइक नहीं किया होगा मुझे पता है, लेकिन भाई इस चीज़ के लिए तो लाइक बनता है। ये मैंने कहाँ कहाँ से ये क्वेश्चन, ये ये वाला जो क्वेश्चन है मैंने एक पेपर में देखा था पिछली बार, इसीलिए मैंने क्वेश्चन नोट डाउन किया था। तो ये चीज़ें आप सारी नोट डाउन करके रखेंगे। इसके बाद हम compound interest भी पढ़ेंगे अगले लेक्चर में, लेकिन पहले लाइक कमेंट ज़रूर करना और वीडियो को इतना शेयर कर दो, धमाका मचना चाहिए भाई। And thank you for watching this video. हम अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा and don't forget to subscribe our channel ersacademy. Thank you.